अभी हम कर रहे हैं संस्क्रिट का जो टोपिक हमने किया था उसके अंदर करता कारक जो की जैसे की बाल कहा बाल कौ बाल कहा ना चक्रम चक्रे चकराणी वह वाली टोपिक वो एकस्टसाइज हमने की थी अब उसी के अंदर ये थोड़ा सा हम इसका अभ्यास करेंगे कि अगर मान लिया कि ऐसे fill up exercise आ जाती है तो इसको हम कैसे कर पाएंगे ठीक है तो जड़ा देखिए जैसे यहाँ पर है हमें एक पद के अंदर उत्तर देना है अब कउ कउ आ गया तो ये भी आपको वैसे आनी चाहिए कि किम के कानी ये न पुश्लिंग के लिए होता है पुश्लिंग के लिए ये होता है कह कउ के और स्ट्रिलिंग के लिए ये होता है का के काहा जैसे कि कै कउ के आपने किया था सरुनाम के अंदर सह ताउते स्ट्रिलिंग में किया था सा ते ताहा तो ये हुआ का के काहा न पुश्लिंग में किया था तत ते तानी तो ये हो गया किम के कानी उसी के इसाब से क्लियर हुआ, तो अब कउ आया हुआ है, यानि कि पुलिंग, द्वी वचन, तो इसका उत्तर द्वी वचन में होना चाहिए, यहां हमें मंजूसा दे रखी है, तो द्वी वचन के अंदर सिरफ यह है, तो यहां पर जो होगा, यह आएगा इसका, बाल कउ, क्लियर हुआ, नपुष्लिंग के लिए है, एक वचन के लिए है, तो चक्रानी भी नपुष्लिंग है, लेकिन यह बहुँ वचन है, पुष्पम नपुष्लिंग है, यह एक वचन है, तो यह पुष्पम जो है, इधर आएगा, क्लियर है, नेक्स्ट है, कह लिखती, यह क्या चीज हुई कह कव के यानि कि सैताउते यानि कि पुलिंग एक वचन तो पुलिंग एक वचन यहाँ पर यह है और और नहीं है तो छात्रह यहाँ आएगा कौन लिखता है छात्र लिखता है कानी चलंती क्या चलते हैं नपुशलिंग भुवचन किम के कानी तो यहां आएगा चक्राणी व्यासे यहां पर नपुशलिंग कुछ भी आएगा बहुवचन में आएगा जो चलता हो के रक्षंती कौन रक्षा करते हैं के अंती आगया बहुवचन में आता है यहां पर कि यहाँ पर भी आया है, कि यहाँ पर भी आया है, लेकिन ये दीवी बचन में है न, अगर तह होता यहाँ पर, तो फिर हम समझते हैं, या तो श्ट्रिलिंग के अंदर कोई है, या नपूश्लिंग में कोई है. हम कई बार होते हैं कि कोई पहाड है उसके लिए भी कर देते हैं कि हमाल्या हमारी रख्षा करता है है ना या कोई दो हमाल्या इमेजिनेशन कर लिया जहाना पहुचे रवी वहां पहुचे कभी कभी ऐसी रचना ही कर लेता है कोई कथाकार है कोई ऐसी रचना कर लेता है तो फिर हम नपुशलिंग के लिए द्विवचन का इस्तमाल करते हैं कि वो रख्षा करते हैं क्लियर हुआ तो के रख्षंति कोन रख्षा करते हैं फिलहाल यहां पर पुलिंग भववचन है तो यह हमारी रक्षा करते हैं हम लोग घर पर आराम से बैटे हैं तो इन शैनिकों की वज़े से ही जो की तैनात है बोर्डर के उपर दुस्मनों से हमारी रक्षा करते हैं उगरवादियों को आने नहीं देते हैं शैलूट इनको नमन है फिर के गर्जनती कौन गर्जना करते हैं तो बचा को ने यहीं बच गया घेवादाल करते हैं ठीकह तो यह एक्सरेज हमें ये वाली तो कर ली समझ में आ गया कि कैसे इन एक्सरेजिसको करना होता है होपसो ये क्लियर आपके लिए फायदेमंद होगा आपको समझ में आया होगा अब नेक्ष्ट है हमारे पास प्रदत वाक्यानी बहुवचने परिवर्तियत की जो हमें दे रखा है निचे वाक्या इनको बहुवचन में परिवर्तन करना है तो बहुवचन के लिए पुष्पम है तो ये बदलेंगे बहुवचन में पुष्पानी पुष्पम पुष्पे पुष्पानी बहुवचन में हो गया विक्सती का क्या हो जाएगा विक्संती ठीक है अब अगर मान लिया ये दिविवचन में करना होता तो क्या होता पुष् पुषपे विक्षताह तब ये उतता है पुषपे विक्षताह अगर दिवीवचन में करना होता तो पुषपं पुषपे पुषपानी पुषपे तो ये दिवीवचन के लिए अब चक्रम चलती एक चक्र चलता है इसका भोवचन करना हमें क्योंकि भोवचन के लिए कहा हुआ है तो चक्रम चक्रे चक्राणी तो चक्राणी चलती का क्या हो जाएगा चलती चलतह चलंती तो चलंती आएगा और अगर दिवचन में करना होता चक्रम चक्रे चक्राणी तो चक्रे आता यहां पर ऐसे यहावे पुशपी आया है चक्रम, चक्रे चलती का क्या हो जाता चल, त, ह क्लियर हुआ अब आगे तत्त पुशपम अस्ती, तत्त तते तानी तो दिवीवचन अगर होता है तो ते, बहुवचन में बदलना है तो तानी तानी पुष्पम का हो जाएगा पुष्पाणी और अस्ति का क्या हो जाएगा संती अस्ति स्तह संती एक है दो है अनेक है क्लियर हुआ और अगर दिवचन होता तो क्या होता है तत पुष्पम का दिवचन पुष्पे अस्ति का स्तह हो जाता ये दिवचन के लिए है दिवचन और ये भवचन के लिए क्लियर है अब मेगह बादल गर्जते है भवचन में मेगह, मेगव, मेगाह आकि मात्रा भिशर्ग गर्जती का हो जाएगा गर्जन्ती तो देख रहे हैं आप अन्ती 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 और द्विवचन है तो मेगह मेगहू हो जाएगा मेगहू गर्ज तह तो द्विवचन में क्या आया तह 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 क्लियर हुआ अब अजा स्ट्रे लिंग है तो चर्ती है वय डिंग में और करना है च्छे upon में रहे उचा पूदाइं करना हा श द्रोक्ists का शिक्सका शिक्स-का उच्युन में करना हो चरतह ये दिवीवचन है ठीक अब लास्ट एक्सेसाइज है थोड़ी सी संस्कृत से संस्कृत भासा के अंदर हमें ये कर्णवर्ट करना है हिंदी में दिया हुआ है राम और अर्जुन पढ़ते हैं दो गए ना राम और अर्जुन राम अहां अर्जुन अहां चो चो का मतलब होता है और और ये बाद में लगता है बीच में नहीं इन दोनों के जैसे इन दोनों के बीच में और लगा है संस्कृत में बाद में लगता है और वो चो लगता है पढ़ते हैं क्या हो जाएगा पठतह द्विवचन क्रिया ओके हिरन दोडता है एक हिरन दोडता है तो इसका मतलब क्या हुआ हिरन को क्या कहेंगे द्विवचन होता तो कि बहुत सारे हिरन बागते हैं तो मिर्गाहा दावती लियर फल गिरते हैं द्विवचन है तो फल का भवचन है तो क्या हो जाएगा फलं फले फलानी फलानी गिर्ते हैं, पतंती, बालिकाए पढ़ती है, अनेक बालिकाए पढ़ती है, तो क्या आ जाएगा, बाले बालाहा, बालिकाहा या फिर बालिकाहा, पढ़ती हैं, बहुत सरी बालिकाओं के लिए हैं, तो फिर पढ़ती, दो बालिकाए पढ़ती हैं, तो बाले पढ़ती हैं, एक बालिका पढ़ती हैं, तो बाला विसर्ग नहीं लगेगा, फिर बालिका में विसर्ग नहीं लगेगा, बाला पढ़ती हो जाता, अब अगला हाथी चलता है, तो क्या हो जाएगा, हाथी के लिए इस्तमाल करते हैं, गजह, चलता है, चलती, दो हाथी चलते हैं, तो गज़व चलता है, अगर अनेक हाथी चलते हैं, तो गज़व चलती, clear हुआ? बिलाव को संस्कित में कहते हैं, बिडालह, खाता है, याने की खादती, और अगर भवचन होता, दिवचन होता तो बिडालह बिडालाव आ जाता हों की मात्रा, और खाद activated हो जाता, अनेक जो बिलाव है, वो खाते होता तो, बिडालाह खादंती होबसो ये वीडियो आपके लिए फायदेमंध हुआ होगा तो ये exercise मैंने खुद से बनाई थी आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को ये topic अच्छे से समझ में आए होबसो ये वीडियो तो आपके लिए फाइदेबन साबित हुआ होगा और अगर पसंद आया है तो प्लेज लाइक का बटन दबा दीजिए समझ में आया है और आपको लगता है कि आपके जैसे जो और स्टूडेंट्स है उनको यह फाइदा बचा सकते तो उनके साथ शेर कर लिजिए भाइदी कांझ रूह खाएदा और दूब ऑटन के साथ आपके लो कि एनके सक्वरा सक्षी में आपके सेहां और सूब चैबना कर लिए भी-पाया है